दोस्तो फाइनली गूगल का पिन कॉड मुझे मिल चुका है गूगल ने मेरे अड्रेस पे बेज़ा था और अभी अभी जाके मैं लेकर आया हूँ और मैंने सोचा क्यों ना इस पे वीडियो बना दें और आप सुभी को दिखा दें कि आप अपने गूगल एडसेंस को कैसे कितने दिनों में मेरे पास आ गया आज मैं complete इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप देख सकते हूँ मेरे हाथ में Google का पिन तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Google का पिन मुझे मिलने में कितने दिल लगे और आपको कितने दिल लग सकते हैं और आप कैसे इसे verified कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी से request है अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe करें और bell icon को जरूर प्रेस करें ताकि ऐसी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों Google का जो pin code मुझे मिला है मुझे completely 8 में दिन के बाद मुझे Google का pin code मिल गया था अगर मैं अपने post office में जाके contact ना करता तो हो सकता है ये मुझे 10 से 15 दिन में मिलता तो दोस्तों मैं continue contact करता रहा उन से और मैंने यहाँ पे अपना mobile number भी लिखा हुआ था जैसे ही ये post office में पहुंचे तो postman मुझे call कर ले और मैं वैसे तो 3 दिनों से continue से call कर रहा था क्योंकि पिछली बार जो मेरे music company का था उसका आया था उसे भी इतने दिन लगे थे और मैं खुद जाके भी ले आया था तो दोस्तों अभी हमारे पास आ चुका है इसमें कुछ नहीं है इसमें सिरफ और सिरफ आपको दिखा देता हूँ इसमें सिरफ और सिरफ pin code ही होता है आपको मैं दिखा देता हूँ वो किस तरह का होता है दोस्तों आप देख सकते हो यह pin code है तो इसे कैसे apply करना है तो चलिए हम चलते हैं computer की screen पे तो दोस्तों हम आ चुके आपने computer की screen पे और आप यहाँ पे देख सकते हो your payment are on hold because you need to verify your address आपको simply action पे click करना है then आप यहाँ पे देख सकते हो हमारी identity verification complete है उसके पाद address verification uncomplete है तो दोस्तों जो Google ने आपको pin भेजा है जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो तो उस pin को हमें यहाँ पे fill करना होगा जैसे हम इस pin को यहाँ पे fill कर देते हैं तो दोस्तों इसे submit कर देना है उसके बाद यहाँ पे भी address complete हो चुका है address completed verification complete हो चुकिया और यहाँ पे जो error आ रहा था वो भी हमारा यहाँ पे खत्म हो चुका है